हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ soyabadi momos, जो कि लाल वाली जो tikhi chatni होती है उसके साथ मैं बनाकर दिखाऊंगी आपको। तो सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे। तो उसके लिए हम तीन टमाटर ले लेंगे मीडियम साइज़ का और उसे इस तरह से कट लगा के इसे पानी में डाल देंगे। और दस से बारह सूखी लाल मिर्च और छः से सात लहसुन की कलियों को इस तरह से डाल के पाँच मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे। जब ये उबलने लगेगा तो टमाटर के छिलके अपने आप ही अलग होने लगेंगे और फिर इन सबको हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। टमाटर के छिलके हटा हटा लेंगे हम और फिर ये जो सूखी लाल मिर्च है और लहसुन, इन सबको हम दरदरा पीस लेंगे। तो ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा ही पीसना है। तो उसके बाद हम एक पैन में दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे और उसके बाद चार से पाँच लहसुन की कलियों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। और जब ये हल्का सा ब्राउन होने लगे तब हम इसमें ये जो पेस्ट हमने बनाया था वो डाल देंगे और जार में जो थोड़ी सी बच गई है उसमें पानी डाल के उसे भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चलाएंगे जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए। तो अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच विनेगर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हम चीनी डालेंगे। चीनी टेस्ट को बैलेंस करता है तो इसीलिए हम डालेंगे और इन सबको थोड़ी देर के लिए हम अच्छी तरह से चला लेंगे। तो ये देखिए पानी भी अच्छी तरह से सूख गई है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और ये हमारी momos के साथ खाए जाने वाली tikhi chatni बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनी है, आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। तो अब हम momos बनाएंगे। तो momos बनाने के लिए हम डेढ़ कप मैदा ले लेंगे और फिर उसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और फिर उसमें चुटकी भर नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह का हमें सॉफ्ट डो बना लेना है। अब हम इसे कपड़े से ढक देंगे और थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। तो अब हम एक बर्तन में गर्म पानी ले लेंगे और उसमें एक कप सोया बड़ियों को पाँच मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे और पाँच मिनट में ही ये बहुत ही अच्छे से फूल जाती है। तो याद रखिएगा गर्म पानी में हमें भिगोना है, ना कि इसे उबालना है। उबालेंगे तो जब हम इसे मिक्सर में पीसेंगे तो इसका पेस्ट बन जाता है। तो अगर आपको इसे सूखा पीसना है तो उसके लिए गर्म पानी में भिगो कर रखिए या फिर आप ठंडा पानी में भी भिगो कर रख सकते हैं, लेकिन ठंडा पानी में भिगोने से ये टाइम लगता है।
तो अब हम इसका पानी अच्छा से निचोड़ लेंगे और फिर इसे मिक्सर में इस तरह से दरदरा पीस लेंगे। इसे बस एक बार चलाना है और ये बहुत ही अच्छे से इस तरह से दरदरा हो जाता है। तो अब हम एक पैन में दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे और फिर उसमें एक चम्मच हम अदरक लहसुन को दरदरा कूट कर डालेंगे और एक मीडियम साइज़ की प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे और इन सबको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। और फिर हम इसमें एक चम्मच सोया सॉस डालेंगे, एक चम्मच टोमेटो सॉस, अगर आपके पास चिली सॉस भी है तो उसे भी डाल सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने कूट कर डाला है काली मिर्च का पाउडर। और फिर उसके बाद एक चम्मच चिंग्स का चाउमीन मसाला डाला है टेस्ट को बढ़ाने के लिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी मसाले इसमें डाल सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च भी डाली है। और फिर उसके बाद ये जो हमने दरदरा पीसा हुआ था सोया बड़ियों को, उसे हम इसमें मिला देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और फिर इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से चला लेंगे। तो कम से कम पाँच मिनट के लिए हम अच्छे से चला लेंगे ताकि इसके जो मसाले हैं इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, ये मिक्सचर हमारा रेडी है। तो अब हम डो को देख लेते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें बहुत सारी लोइयाँ बना लेनी है। तो ये देखिए, इतने सारे मैंने बना लिए हैं। अब हम उस ऊपर से सूखे आटे इसमें छिड़क देंगे और फिर एक-एक लोई को इस तरह से बेल लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से पूड़ियों के शेप में हमें बना लेना है। तो अब हम बीच में ये जो मिक्सचर है वो डाल देंगे और डालने के बाद अब हम momos का शेप देंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना। बस इसे एक तरफ से इस तरह से फोल्ड करते जाइए और इसे एक पोटली बना लीजिए इसका। तो ये देखिए कितना आसान है इसे बनाना। तो इसी तरह से हम सारे बना लेते हैं और फिर एक बर्तन में पानी को गर्म कर लेंगे और जब इसमें उबाल आने लगेगी तो इस तरह का जालीदार बर्तन ले लेंगे और फिर एक एक करके सारे momos को हम रख देंगे इसमें और इसे कम से कम 10 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर स्टीम कर लेंगे।
तो ऊपर से हम इसे ढक देंगे और 10 मिनट के बाद ये हमारी momos बनकर तैयार है। आप इसे tikhi chatni के साथ सर्व कीजिएगा और ये खाने में बिल्कुल बाज़ार जैसे ही बनकर तैयार होती है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.